नमस्कार, आज मैं उन शात्रों के साथ बात करना चाहूंगा, जो अभी अपना MLT, DMT, BMLT, BWOC का एजुकेशन खतम करके, अभी इंटेंशिप में जाने के लिए तयार है. तो पहले मैं आपको इंटेंशिप का क्या मतलब है, देखिए, आप जो भी टेक्निक्स और जो भी MLT रिलेटेर सारी बातें जो कुछ सिखे हैं अपने इंटेंशिप में, तो उसका कलेक्टिव यूज एक व्यावसाइक लैबोटरी में कैसे होता है, उसका अनुभव पाना, यहीं मतलब है इंटेंशिप का, काफी फरक है ना, कि आप लैब में अपने कॉलेज के लैब में काम करते हैं, और होस्पिटल ने तो कमर्शल कमसे भी लैब के साथ काम करते हैं, उसमें, क्योंकि कॉलेज में जितने भी आपके पास और एकदम लिटेस्ट, मौडन टेकनोलोजी वाले इंस्टुमेंट्स वापे होंगे, और सबसे महत्वपुर्णा बात यह है, कि वहाँ पे पेशन्स होंगे, और पेशन्स के साथ कैसे व्यवार होती है, वो सब आने के लिए आपको इंटेंशिप, यह एक बहुती महत्व पूर्णा बात है, तो इन जनरल इंटेंशिप में आपको यह सारी चीज़े देखने के लिए और सिखने के लिए मिलते हैं, पहली बात तो पेशन्स के साथ कैसे व्यवार होता है, दुसरी बात अलग-अलग स्पेसिमें जो लेबर्टरी में यूज किये जाती है, वो कैसे accurately कलिट किये जाती है, तिसरी बात वहां के सारे स्टाप मेंबर्स के साथ कैसे व्यवार होता है, फिर चबती बात वो सारे स्पेसिमें मैनुवल और आटोमेटेड मसिन से कैसे अनलेस्ट किये जाती है, अगली बात सबसे महतों कुरना कि टोटल कॉलिटी मैनेजमेंड यू और बाद में ओर इपोर्स पेशन को कैसे डिस्पेच किये जाती है, तो आप एक बात जहूर करिए कि मेरा टोटल कॉलिटी मैनेजमेंड के बारे में दो वीडियो पहले से ही मवजूद हैं, वो पहले देख लीजें, तो आपको पता चले कि टोटल कॉलिटी मैनेजमेंड लेबटरी में कैसे होता है, इंटर्शिप में जाने के पहले एक बात का खयाल रहे कि आपको क्लिनिकल लेबटरी के बारे में पूरी मालूमत हो जैसे कि वहाँ पे कमसा ग्लास वेर होता है, कमसे अलग-अलग रियजेंस यूज होते हैं, कमसे अलग-अलग यूज जो भते हैं, और बाकी के भी सारे गालेक्शन कैसे किये जाते हैं, और अलग-अलग टेक्निक्स, जैसे के फोटोमेटरी, स्पेक्टो-फोटोमेटरी, सेंटिफूगेशन, फिर मायक्रोस्कोपी, कल्चर और सेंसरियोटी टेस्ट के लिए जो लगता है हो है, वह टेक मिक्स उसके साथ आपको सेफटी के बारे में और वेस्ट डिस्पोजल के बारे में भी अच्छी तरह से मालूमात होना जरूरी है तो शुरुवात कैसी करनी है वहाँ पे रोज आपको टाइम के पहले कम से कम 10 से 15 मिल्ट पहले पहुंचना है और साथ में क्या लिके जाना है एक नोटबुक एक विशय के लिए हर एक विशय के लिए अलग अलग नोटबुक होना जरू है साथ में पेन होना चाहिए, दाइकरों लुक की शायद ज़रुरत पड़े, और आपको एक अच्छा सफेज सुतरा लागोट्री को हमेशा साथ में लिख जाना है, ये बिल्कुल मत भूली. तो अब मैं आपको बताऊंगा कि रोज का रिपोर्ट आपके नोटबूक में कैसे लिखते हैं, पहले आज का तारिक लिखिए, उसके बाद में आप जब लागोट्री में जाएंगे तभी का टाइम लिखिए, और लागोट्री में जब निकल जाएंगे वो टाइम तभी लि से पुछिए कि आपके लिए वो क्या काम बताते हैं, और वैसे आप काम करें और नोटबूक में लिखते जाएंगे, अगर मैं डिवजन हेड होता, तो मैं आपको बूलता कि एक नंबर से लेके ग्यारा नंबर तक लेफ्ट हैंड साइड में, जो भी मैंने डूटीस कि पहले आप स्पेसिमेंट जैसे की खुण, योरिन, उर्थ, पुटम वो कैसे कोलेट करते हैं वो देखें, पेशन को इंस्ट्रक्शन कैसे देते हैं देखें, फिर सिरम और प्लाजमा का सेपरेशन करते हैं देखियें और गलने लिखिये उर नंबर लिखिये कि कितने करते हैं वह देखें वेक्व टेनर सिस्टीम कैसे यूज़ करते हैं वह देखें और आप खुद अगर अच्छी तरह से खून कलेट कर सकते हैं और आपको खून करने को दिया गया तो कितने पेशन्ट का खून अपने कलेट किया वह नमबर लिखी फिर हिमेटलोजी एनलाइजर जैसे कि एक्जम्पल एर्मा का कारियर देखा है तो वह लिखें बाद में जो रिपोट आती है उसको हम हिस्टोग्राम केरते हैं वह रिपोट देखें और समझने की कोशिश करिए कि हिस्टोग्राम वैसे क्यों निकला है उसके लिए आप हमार बुक का सहारा ले फिर हिमेटलोजी में क्वालिटी कंट्रोल कैसे करते हैं उसकी जानकरे ले और डियालूटिक फ्लूइड और कैलिबिटर्स की भी जानकरे ले कि वह कैसे यूज होते हैं अनलाइजर पर बाद में आप क्या करना निकलने के पहले एक देड़ी गम्ते पह माइक्रोस्पोप के नीचे देखे और उसके अब्जरवेशन लिखे तो एक बात नोग करिए कि ऐसे ही आप लिखते जाए हर एक सेक्शन में जो भी आप काम करते हैं उसकी जानकरे और बाद में जब आप गवर लवटेंगे तब ही खाना खाने के बाद में आराम से बठक कि जो भी काम किया है वो देखिए पहले और उसके बारे में बुक के साथ रिलेट करें बुक के साथ फिर आप देखिए कि आपका द्नान और कैसे बढ़ सकता है और उसके बारे में सोचें और आखिर में मैं आप सब्यों को एक बात बताऊंगा कि अगर आपके टीचर ने आपको कुछ प्रोजेक्ट दिये है तो आप ज़रूर बनाएं मगर आप हर एक सेक्शन के लिए एक प्रोजेक्ट अपने आप ज़रूर बनाएं मेरा वीडियो है कि प्रोजेक्ट कैसे बन पर सब्सक्राइब तो आपके पास कम से कम पाच ने तो छे अच्छे प्रोजेक्स होंगे तो जब भी आप वो प्रोजेक्स लेके जाएंगे इंट्रूइब के लिए तो इंटर्वी लेने वाले काफी खूस हो जाएंगे और आपको जौब में कि संभावता बढ़ जाएंग आपगर ध्यान में रखिये कि प्रोजेक्स के बारे मीं आपको हर एक लें के बारे में अच्छी तरसे होना जुरूरा है और इसके लिए आप एक अच्य बुक का साहरा ले तो आपका प्रोजेक्स आच्छा बद सकता है तो सारे विढ़ार के एंट्यों के लिए उन तरह से हो जाएगा और यह जो वीडियो है वह आपको दोस्तों के साथ बाफी चातरों के साथ शेर करें सब्सक्राइब करें और आगे बढ़िए